दोस्तों नमस्कार, Unique Farming Ideas के एक और न्यू वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि ऐसे किसान भाई के पास आए हुए हैं जो कि पार्ट टाइम में देसी बकरी का पालन करते हैं, बकरी पालन कर रहे हैं। और इनका जो फार्म आपको हम दिखाएंगे, टूर कराएंगे और सर से भी मिलाएंगे कि इन्होंने जो पुराने घर होता है, घर के आंगन में इन्होंने बकरी पालन शुरू किया और एक सफल जो बकरी पालन किसान है चला रहा है और काफ़ी अच्छे लेवल पर चला रहा है। इनके पास काफ़ी अच्छी अच्छी नस्ल में बकरियां भी है और काफ़ी क्वांटिटी में भी एक अच्छा खासा क्वांटिटी रखे हुए हैं और काफ़ी शानदार शानदार क्वालिटी की इनके पास बकरियां हैं और एक अच्छा इनकम भी लेते हैं बकरी पालन से। तो आज किसान भाई से मिलाते हैं आपको और देंगे इसके बारे में जानकारी कि ये कैसे कर रहे हैं जो पार्ट टाइम में, इनके अलावा भी इनका और काम है और पार्ट टाइम में कैसे चला रहे हैं, इसके पूरे विषय में बात करेंगे। उसके पहले बोलना चाहूँगा, जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर कीजिएगा। तो सर सबसे पहले स्वागत है आपका हमारे चैनल Unique Farming Ideas में। आप काफ़ी एक अच्छे लेवल पर फार्मिंग कर रहे हैं और आज हम किसान भाई को दिखाना भी चाहेंगे कि कोई अगर बकरी पालन करना चाहे तो कहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं, जहाँ से आपने स्टार्ट किया। काफ़ी कम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो हमारे किसान भाई के लिए आप अपना एक बकरी फार्म का और अपना एक परिचय दीजिए।
सर नमस्कार, आपका और आपके व्यूवर का सर स्वागत है हमारे फार्म पे।
जी।
हमारा नाम मोहम्मद उवैस अनवर है सर, और ये हमारा पता हुआ गोरौल ब्लॉक में वैशाली जिला में सोंधो प्रखंड में हमारा गांव पड़ता है।
जी। जी सर, आपका हम देख रहे हैं कि काफ़ी किसान भाई जो है बकरी पालन शुरू करते हैं, फर्स्ट टाइम ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की लागत लगा देते हैं, फार्म में काफ़ी लाखों लाखों रुपये लगा देते हैं।
जी सर।
और आपका हम देख रहे हैं कि घर का एक आंगन हुआ, जो आपका पुराना घर था उसका एक आंगन हुआ, आंगन से स्टार्टअप आपने किया है।
जी सर। जी सर। जी सर।
तो कैसे सर, इसका कहाँ से सुझाव और करने का क्या तरीका थोड़ा सा बताइए।
सर ये बकरी पालन मेरा शौक था शुरू से। हमारे घर में एक दो बकरी पिछले दस साल पंद्रह साल से रह रही है।
जी।
और जब मैं मैं जब रेडी हुआ कमाने लगा तो मैं अपना शौक पूरा करने के लिए एक दो बकरी लाया। धीरे धीरे करके सर मेरा शौक बिजनेस के रूप में बढ़ गया।
जी।
अभी मैं जो है बकरियां रखता हूँ और इसे कम आमदनी भी करता हूँ सर।
जी। आमदनी में कितना साल हो गया सर आपको बकरी पालन में?
सर इसको मैं कॉमर्शियल पर्पज से दो साल से कर रहा हूँ सर। ऐसे तो मैं बहुत पहले से फार्मिंग कर रहा हूँ, लेकिन दो साल से बकरियों की संख्या मेरे फार्म पे कुछ अच्छी है।
जी। कुछ अच्छी है।
जी सर।
तो सर हमारे किसान भाइयों को बताइए कि आपने दो बकरी से स्टार्ट किया था, अभी टोटल आपके पास कितना बकरी है?
सर अभी पूरे मेरे फार्म पे बकरियों की संख्या बच्चों को मिलाकर तीस है सर।
तीस बकरी है।
जी सर।
और दो साल में आपने बेचा भी है बकरी?
जी सर, कुछ बकरियां मैंने बेची हैं, ठीक है।
जी।
जो किसान आते हैं शौक से जो मांगते हैं एक दो बकरी तो मैं उन्हें दे देता हूँ, उनका इज्जत रखता हूँ, उनको मैं बकरी दे देता हूँ सर।
जी, बकरी दे भी देते हैं। सर आपके पास हम देख रहे हैं काफ़ी अच्छी अच्छी क्वालिटी में आप बकरी रखे हुए हैं। तो पहले तो ये बताइए कौन कौन सी नस्ल में बकरी आप रखे हुए हैं और इतनी छोटे से फार्म पे इतनी अच्छी क्वालिटी होने का क्या राज है?
जी सर। सर अगर आप नस्ल की बात करते हैं तो मेरे नस्ल मेरे फार्म पे नस्ल में बरबरी है, कोटा है, जखराना है, तोतापुरी है, जमुनापारी है।
जी। जी। जी।
और बकरियों को जो चमक देख रहे हैं सर, जो साइन देख रहे हैं, ये बकरियों से जो लोग प्यार करते हैं वो उन, उसका रिजल्ट है सर।
जी।
ये अच्छे डाइट पे है, इनको शौक से पाला जाता है, डांटा नहीं जाता है, मारा नहीं जाता है, इनका ख्याल रखा जाता है, इसलिए इतना खुश है और इतनी चमकदार है सर।
अच्छा। जी। जी जी। अच्छा अच्छा।
आपके घर के आंगन में हम देख रहे हैं कि आप पुराने से आंगन में ये फार्मिंग कर रहे हैं, फिर भी इनकी वजह से कोई आपको मतलब दिक्कत मेरे ख्याल से नहीं हो रही है।
नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर।
फार्म का बढ़िया से एक आप साफ सफाई रखे हुए हैं और अच्छे तरीके से कर रहे हैं।
जी सर। जी सर।
तो थोड़ा सा हमारे किसान भाइयों को चिन्हाना भी चाहें कि आपके पास जो देख रहे हैं अच्छी अच्छी क्वालिटी में बकरियां है, आपने जखराना बोला, थोड़ा सा उस बकरी को और बिट्टल को पहचानवाइए, किसान भाई कैसे पहचान सकते हैं?
ठीक है सर, मैं जक देखिए सर, ये तोतापुरी बकरी है सर।
जी, पंच फेस जिसको बोलते हैं।
जी। हाँ हाँ ये तोतापुरी बकरी है। अमूमन तोतापुरी बकरी वाइट में और रेड में आती है और उसका पंच जो है, फेस जो है पंच पंच रहता है।
जी। जी। जी जी।
ये तोतापुरी हो गई सर।
जी। अच्छा।
ये जखराना बकरी है सर।
अच्छा, ये जखराना है।
ये जखराना बकरी की पहचान है सर कि इसका जो नाक है और जो कान है ये स्पॉटेड में रहता है ब्लैक एंड वाइट के, और पूरा बदन काला रहता है।
जी। जी।
दूध में ये बहुत अच्छी बकरी होती है सर।
अच्छा अच्छा, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी में हम देख रहे हैं और वजन भी काफ़ी अच्छा है।
जी सर।
कितना वजन होगा सर?
जी सर, ये ये 45 के जी बॉडी वेट में है। और मैं सर जो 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 बकरियां दूध देती है वैसे ही मैं बकरियां रखता हूँ।
45 के जी। जी।
जी सर, सिर्फ
अच्छा, स्टार्टिंग तो आपने 2-3 बकरी से किया था, बात थी कि अपने एनवायरनमेंट के अलावा भी आप अलग से भी बकरी यहाँ पे लाए हुए हैं, तो कहाँ कहाँ से बकरी आपने खरीदा है?
जी सर। जी सर, जी सर।
गांव से खरीदा है या कहीं बाहर से भी बकरी मंगाए हैं आप?
ये सर मैं बाहर से ही बकरी लिया हूँ, कुछ किसान से भी लिया हूँ। जो किसान अपने लिए पाले लाते हैं, अगर उनका मन भर जाता है तो मैं बकरियाँ उनसे परचेस कर लेता हूँ, उनके फार्म पे लाके अच्छे से उसका देखभाल करके उनका नस्ल सुधार कर देता हूँ सर।
अच्छा। जी, आपके पास हम देख रहे हैं कि बर्बरी में एक ब्रीडर बड़ा कमाल का है, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए किसान भाइयों को, और इतना तंदुरुस्त है, उसका एज क्या है, उम्र क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा किसान भाइयों को बताइए।
जी सर। सर ये ब्रीडर अभी छः दांत का है, 65 के जी बॉडी वेट में है और ये सर उन्नत नस्ल का ब्रीडर है।
अच्छा,
जी सर।
उन्नत नस्ल का ब्रीडर है।
हाँ सर।
कितना इसका उम्र कितना हो गया?
ये डेढ़ से पौने दो साल का ब्रीडर है ये सर।
अच्छा, और काफ़ी हेल्दी और काफ़ी अच्छी क्वालिटी में है।
जी सर, हेल्दी है सर। जी सर।
तो अपने फार्म पे सर ब्रीडर की संख्या कितनी है?
अपने फार्म पे ब्रीडर की संख्या चार है, जिसमें दो बरबरी का ब्रीडर है, एक सिरोही का ब्रीडर है और एक तोते तोतापुरी का ब्रीडर है सर।
जी। जी। अच्छा, और जो बच्चा देने वाली बकरी है उनकी संख्या कितना है अभी?
उनकी संख्या सर बीस के आसपास है सर। जी सर।
20 के आसपास है। और बाकी 4 ब्रीडर और कुछ बच्चे हैं अपने पास।
बक हाँ हाँ बाकी चार पांच बच्चे छः बच्चे जो अभी फार्म पे हैं, नवजात बच्चे हैं, जो बच्चे आए थे कुछ सेल हो गए सर।
जी। अच्छा सर, थोड़ा सा आप अपनी बकरियों का डाइट बताइए कि आप इनको खिलाते क्या हैं और कितना कितना खिलाते हैं कि ये थोड़ा सा ग्रोथ इनका अच्छा है।
सर इस पे इसका दो कारण है सर।
जी।
ग्रोथ अच्छा है, कभी भी मैं नाप के बकरियों को नहीं खिलाता हूँ कि हाँ भाई मेरे को प्रॉफिट होगा या लॉस होगा तो पचास ग्राम ही दाना दे, सौ ग्राम ही दाना दे, ऐसा मेरा कुछ नहीं है।
जी।
बकरियाँ पेट भर के खाती हैं, मैं उतना दाना देता हूँ।
अच्छा।
और रह गया डाइट का बात, तो इनको मैं सुबह सुबह जो है मसूर का भूसा, चोकर, चने का छिलका और मकई का दर्रा देता हूँ।
अच्छा।
ठीक है, सुबह टाइम में।
जी।
उसके बाद ग्यारह बजे के आसपास मैं इन्हें पानी देता हूँ।
अच्छा।
शाम में दोपहर में हरा चारा देता हूँ और शाम में फिर वही डाइट को मैं फिर से रिपीट करता हूँ सर।
ओके, हरा चारा में क्या क्या लगाए हुए अपने पास?
हरा चारा में मेरे पास सर सुपर नेपियर है, जनेरा है।
जी जी।
अभी जो है वो ख़त्म हो जाएगा तो फिर मैं बरसीम और जई लगाऊंगा सर।
अच्छा, तो आप दिन भर में मतलब 3 टाइम इनको खाने को देते हैं, 2 टाइम मतलब अपना भूसा और चोकर मिला करके, दाना मिला करके सूखा चारा, और एक टाइम जो है ग्रीन फीड इनको दिया जाता है।
जी सर। जी सर, सूखा चारा देता हूँ। जी सर। जी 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 सर।
अच्छा, क्वालिटी में बात की जाए कि किसान भाई जो शुरू स्टार्टिंग करते हैं उनके लिए आप कुछ सजेशन देना चाहें कि किसान भाई बकरी का चुनाव कैसे करें?
जी सर।
जैसे कि हम जहाँ तक देखते हैं कि फार्मिंग बंद होने का कारण वही होता है कि किसान भाई जो फार्मिंग करते हैं वो बकरी का चुनाव सही से नहीं कर पाते हैं, ब्रीडर का चुनाव नहीं कर पाते हैं, उनके बारे में कुछ आप सलाह देना चाहें।
जी सर। नहीं कर पाते हैं सर। सर ये आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन मुझसे पूछा है सर। इसके रिगार्डिंग मुझे बहुत सारे फ़ोन आते हैं, ठीक है, और लोग जो फ़ोन करते हैं वो मतलब कि कहीं कहीं गुमनाम हो, होकर फ़ोन करते हैं।
जी।
वो पूछते हैं कि बरबरी बकरी है क्या, रॉकेट कान में है क्या, पीछे बाल नहीं है क्या। लेकिन कोई भी किसान भाई मुझसे ये नहीं पूछता है कि भैया आपके पास अच्छी दूध में बकरी है क्या, या जो वैसी बकरी है क्या जिसके बच्चे ग्रोथ करते हो। लोग ऐसा नहीं पूछते हैं।
जी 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 जी।
अमूमन अगर आप खरीदारी करने जाते हैं तो ब्रीडर का नस्ल देखना चाहिए और बकरी में दूध की संख्या देखनी चाहिए, क्योंकि ब्रीडर तो आपका बच्चा पालेगा नहीं।
अच्छा। जी।
ब्रीडर का अगर अच्छा रहेगा तो खुद ब खुद वो अच्छे बच्चे निकालेगा, और बकरियों में दूध रहेगी तो बच्चे ज़्यादा डेवलप हो जाएंगे।
जी। जी।
किसान भाई जो है यही गलती करते हैं, वो अच्छे ब्रीडर का चुनाव नहीं करते हैं।
जी।
वो क्या कर, वो नस्ल पे चले जाते हैं, बरबरी है तो बरबरी देख लिए।
वो नस्ल पे चले जाते हैं। जी।
ब्रीडर अच्छा लीजिए आप और बकरियां दुधारू देख के लीजिए, जो कि ज़्यादा बच्चे देने वाली हो और ज़्यादा बच्चे ग्रोथ करने वाले हो, वैसे बकरियां लेनी चाहिए।
जी। कहने का मतलब किसी भी नस्ल में आप बकरी अगर खरीद रहे हैं तो जो दूध देने वाली बकरी हो उसको चुनाव कीजिए, चाहे वो किसी भी नस्ल में देसी भी हो सकती है।
जी सर, हाँ, दूसरी बकरी, दुधारू बकरियों का चुनाव करना चाहिए।
जी, और ब्रीडर भी कहीं ना कहीं हेल्दी थोड़ा सा देखिए तो वो कहीं ना कहीं उसका बच्चा भी हेल्दी ही आएगा।
जी जी
आपके पास भी हम देख रहे हैं काफ़ी मतलब हेल्दी में ब्रीडर आपके पास रखा हुआ है।
जी सर,
सर दो साल हो गए आपको फार्मिंग करते हुए और आपका एक देख रहे हैं कि सीमित जगह है जो कि आप फार्मिंग कर रहे हैं, यहाँ पे अगर बढ़ाना चाहें तो आपको दिक्कत भी हो सकती है, तो क्या इसका दिक्कत भी आता है फार्मिंग करते समय?
जी सर, जी सर।
इतना जगह सफिशियंट है आपके लिए?
देखिए सर, ये मेरे हिसाब से एक बकरी को अंदर बाहर मिलाकर एक बकरी को सात स्क्वायर फीट घूमने के लिए जगह चाहिए, सात से दस स्क्वायर फीट सर।
जी। अच्छा।
तो अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये इस फार्म पे मेरे यहाँ पचास बकरियाँ तक पाली जा सकती हैं सर।
पचास बकरी तक यहाँ पे रख सकते हैं अपने पास।
जी सर, हाँ रख सकते हैं सर।
अच्छा, तो दो साल में आपने सर बताया कि सेल भी किए हैं, क्योंकि कोई भी बिजनेस जो करते हैं दो साल में कोई ना कोई जो फार्मिंग करते हैं वो बताते हैं कि दो साल में एक इनकम आने लगता है, ठीक है।
जी सर, जी सर,
तो आप अपने फार्म से कितना बकरी या कितने क्वांटिटी में बताना चाहें, कुछ कितने अमाउंट में आप सेल किए हैं अब तक, कुछ बताना चाहें?
जी सर, जी सर। नहीं सर, देखिए बकरियाँ जो मैं लाता हूँ सर, जो अगर वो बच्चे देते हैं अच्छे नस्ल के होते हैं तो किसान भाई मेरे यहाँ से ले जाते हैं सर।
जी।
वो अच्छी फार्मिंग के लिए बच्चे लेकर चले जाते हैं।
जी।
और सर मतलब जो भी बकरी बच्चा देती है तो तीस पैंतीस चालीस होने के बाद मेरे यहाँ से किसान भाई बच्चे या बकरियाँ जो उनको पसंद आती है दुधारू देख के मैं उन्हें दे देता हूँ।
अच्छा अच्छा, कितने का आप तक सेल कर चुके हैं आप दो साल में?
दो साल में सर एक सवा लाख का मैं बकरी बेचा हूँ सर।
एक सवा लाख का अभी बकरी बेचे हैं जो कि किसान भाई आपके यहाँ से ही ले जाते हैं।
जी सर, जी सर, ले जाते हैं सर।
सर आपके पास हम देख रहे हैं कुछ बच्चे भी आए हुए हैं, तो किस किस नस्ल में ये बच्चे हैं और कितने टाइम के बच्चे हो गए?
जी सर। बक, बच्चे सर सत्रह से अठारह दिन के बच्चे हैं, जिसमें एक कोटा का कोटा का बच्चा है और दो बरबरी का बच्चा है सर।
जी। जी, दो बरबरी के बच्चा है।
जी सर।
और इनकी वेट की अगर बात किया जाए तो?
कोटा का बच्चा जो है सर सत्रह दिन में साढ़े पाँच से छः के जी के वजन में है सर।
अच्छा, सत्रह दिन में।
और जो बर जी सर सत्रह दिन में।
अच्छा।
और बड़ी बर्गी का बच्चा जो है वो पंद्रह दिन का है सर, वो साढ़े तीन से चार के जी बॉडी वेट में है।
जी, चार के जी में, मतलब उनका जो बच्चे भी आए हैं उनका भी ग्रोथ आपके पास बहुत अच्छा क्वांटिटी में हम देख रहे हैं।
हाँ जी सर, जी सर,
जी अगर कोई दर्शक देख रहे हैं, किसान भाई जो देख रहे हैं, अगर बकरी पालन स्टार्ट करना चाहते हैं, उनके लिए आप अपने अनुभव से, आप खुद एक छोटा किसान हैं और छोटे से आपने बिल्कुल धरती लेवल से स्टार्टिंग किया है और यहाँ तक आप आए हुए हैं, उनके लिए आप अपने तरफ से कुछ सुझाव देना चाहें।
जी सर। जी सर। जी सर। सर ये आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है सर। आजकल एक ट्रेंड चला हुआ है बकरी पालन का, ठीक है।
जी।
लोग सोचते हैं कि कुछ नहीं करना है, कुछ काम नहीं मिला तो बकरी पालन करना है। लेकिन मैं किसान भाइयों को ये सलाह देना चाहता हूँ कि अगर आप बकरी से प्यार करते हैं, पशु प्रेमी हैं, तो वही बकरी पालन आप कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे आप उब के छोड़ देंगे।
अच्छा।
क्योंकि बकरी पालन जो है बहुत धैर्य का बिजनेस है। अगर इसमें धैर्य नहीं रहेगा, पशु से प्रेम नहीं रहेगा, तो आपको लगेगा कि पशु मुझे परेशान कर रहा है, इसे इनकम नहीं आ रहा है, इनकम आने में थोड़ा लेट लगता है।
जी। जी।
इसलिए अगर बकरी पालन करना चाहते हैं तो थोड़ा धैर्य रख के और पशु प्रेमी ही बकरी पालन करें।
ओके। कोई किसान अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो कितने क्वांटिटी से स्टार्ट करें और कितना समय लग जाएगा एक प्रॉफिटेबल बकरी पालन करने में उनको?
देखिए सर, अगर कोई किसान भाई स्टार्ट करना चाहता है बकरी पालन के लिए तो वो पहले सीखने के पर्पज़ से लाए, आमदनी के पर्पज़ से नहीं लाए कि अभी लाए और दो महीना बाद मुझे आमदनी आनी चाहिए।
जी।
वो गाभिन बकरियाँ अच्छे नस्ल की दुधारू गाभिन बकरियाँ लेकर आए, चार पाँच जो भी बकरी लेकर आए और लाकर उसको फार्म पे रखे, उसका सेवा करे कि हाँ किस किस मौसम में उसको क्या क्या परेशानी होती है। बकरियाँ खुद ही ट्रेनिंग दे देंगी कि हाँ मुझे कैसे रखना है। और धीरे धीरे जब इसमें पारंगत हो जाए तो बकरियों की संख्या बढ़ा दे। जब बकरियों की संख्या बढ़ जाएगी, आपको उसका आइडिया मिल जाएगा तो खुद ब खुद कमाई होने लगती है।
खुद पे खुद कमाई होने लगती है। बहुत बढ़िया सर। तो किसान भाइयों, सर का एक फार्म का छोटा सा टूर रहा और सर का फार्म नहीं बोला जाएगा, सर का ये घर है और घर के आंगन के बीचों बीच सर पालन, पालन कर रहे हैं। और उन किसान भाइयों के लिए सर एक अच्छा एग्जाम्पल है जो कि कहते हैं कि उनके पास जगह नहीं है, कहाँ फार्मिंग करें, चाहे बकरी पालन करने में काफ़ी इन्वेस्टमेंट लगाने के बारे में सोचते हैं कि उतना इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगा, उनके लिए एक अच्छा एग्जाम्पल है सर। इन्होंने अपने पुराने घर के आंगन से शुरू किया और रूम में ही इन्होंने बकरी का फार्म बना डाला और एक सफल फार्मिंग चला भी रहे हैं और ये बहुत आगे तक जाएंगे। जिस हिसाब से इनका फार्मिंग है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी में इनके पास आप बकरियां भी देख सकते हैं और सफल फार्मर का यही एक मतलब कहीं ना कहीं पहचान होती है। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में बता सकते हैं हमें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। प्लीज़ अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।